चलिए सभी बच्चों को एक बार फिर से वेरी गुड मॉर्निंग। बच्चों, आज से हमारा एक नया टॉपिक स्टार्ट हो रहा है क्लास बारहवीं की गणित का, जिसका नाम है अवकल समीकरण, ठीक है ना। तो इस चैप्टर में हमको मुख्यतः तीन काम करने हैं। ये चैप्टर का नाम है अध्याय नंबर नौ, अवकल समीकरण, जिसे इंग्लिश में आप बोलते हैं डिफरेंशियल इक्वेशन। तो चैप्टर का नाम सुनते ही आपके मन में आता है कि डिफरेंशियल इक्वेशन यानी अवकल समीकरण होता क्या है। देखिए बच्चों, अभी तक की ज़िंदगी में हमने जो समीकरण पढ़े थे वो थे बीजगणितीय समीकरण। उनका नाम था बीजगणितीय समीकरण, जिन्हें इंग्लिश में कहते हैं आप एल्जेब्रिक इक्वेशन। क्या कहते हैं इंग्लिश में? एल्जेब्रिक इक्वेशन। और हिंदी में इनका नाम होता है बीजगणितीय समीकरण। हिंदी में इनका नाम होता है बीजगणितीय समीकरण। जी हाँ, ये कुछ आपके पास में इक्वेशन हुआ करते हैं। अब मैं आपको आ, कुछ समीकरण दिखा रहा हूँ। जैसे आपके पास में एक इक्वेशन है x square plus y square plus two x y equal to zero. तो ये एक सामान्य बीजगणितीय समीकरण है। कैसा समीकरण है ये? बीज गणितीय समीकरण, ठीक है। ये बीजगणितीय समीकरण है। इस समीकरण में ये देखिए क्या बोलते हैं इसको, अवकल गुणांक। अवकल गुणांक। तो यहां पर अवकल गुणांक कितने बार अवकलन हुआ है? एक बार। तो इसे हम क्या बोलेंगे? अवकल गुणांक। कितनी कोटि का? प्रथम कोटि का। कितनी कोटि का? प्रथम कोटि का अवकल गुणांक कहलाएगा ये। तो यहाँ पे ऐसा कोई पद उपस्थित नहीं है। अगर हम एक और बात करें, अगला ये d two y by d x two, तो ये भी क्या है? ये भी अवकल गुणांक है, ये भी अवकल गुणांक है। ये कितनी कोटि का अवकल गुणांक है? ये द्वितीय कोटि का अवकल गुणांक है। कितनी है इसकी कोटि? दो। कोटि को इंग्लिश में ऑर्डर बोलते हैं। तो कितनी है इसकी ऑर्डर? द्वितीय कोटि का दो कोटि का अवकल गुणांक है। आप देखिए ऐसे ही तृतीय कोटि, चतुर्थ कोटि का भी हो सकता है। जितने बार अवकलज है उसके आधार पे आप बता सकते हैं कि ये अवकल गुणांक कितनी कोटि का है। अब आप देखिए कि क्या ऐसा कोई भी पद यहाँ पर उपस्थित है? क्या ऐसा कोई भी पद यहाँ पर उपस्थित है? नहीं।
ऐसा कोई भी पद इस समीकरण के अंदर उपस्थित नहीं है, ठीक है ना। ऐसा कोई भी पद इस समीकरण के अंदर उपस्थित नहीं है, इसलिए ये सामान्य समीकरण है। अब मैं एक दूसरे समस्या को आपको दिखा रहा हूं। ये देखिए, एक आपके पास में समीकरण है y बराबर two x square plus three x y. ये, ये आपके पास एक समीकरण है। कैसा समीकरण है ये? बीजगणितीय समीकरण। बीजगणितीय समीकरण, बहुत अच्छी बात है। बट सर हम तो पढ़ रहे हैं AVKAL SAMIKARAN, हमें AVKAL SAMIKARAN बना के दिखाइए। तो आइए इस समीकरण का इस्तेमाल करके मैं आपको AVKAL SAMIKARAN बनाता हूं। तो क्या करेंगे, x के सापेक्ष इसका अवकलन कर देंगे, तो ये हो जाएगा d by D x. यहाँ पे d by D x किसका, टू एक्स स्क्वायर का होगा। फिर d by D x किसका होगा, थ्री एक्स वाई का होगा। चलिए, तो ये क्या बन गया, सीधे सीधे d by d x equal to two x square का टू बाहर आ जाएगा, एक्स स्क्वायर का कितना होता है टू एक्स, फिर इसका थ्री बाहर आ जाएगा और डी बाई डी एक्स कितना हो जाएगा, एक्स इंटू वाई। तो d y by d x equals to, बेटा ये हो गया कितना, फोर एक्स, टू टू ज़ा फोर एक्स प्लस थ्री। अब इसके अंदर कौन सा रूल लगेगा, गुणन रूल लगेगा। प्रथम फलन x गुणे द्वितीय फलन का अवकलज प्लस द्वितीय फलन y इंटू प्रथम फलन का अवकलज वन, ठीक है। तो d y by d x equals to कितना हो गया, फोर एक्स प्लस थ्री का multiply three x d y by d x plus three y, ये हो गया। अब d y by d x को आप लेफ्ट साइड ले आइए, तो d y by d x minus three x d y by d x equal to four x plus three y. यहाँ पर आप d y by d x common ले लें, क्या ले लें, d y by d x common, तो क्या बच जाएगा, one minus three x bracket close four x plus three y, ठीक है। अब d y by d x इधर पे वन माइनस थ्री एक्स और इधर पूरे टर्म को आप लेफ्ट में ले आए तो माइनस का four x plus three y equal to zero. आप देखिए ये जो समीकरण है इसमें अवकलज का पद उपस्थित है कि नहीं है? हाँ उपस्थित है। यहाँ पे d y by d x जो है उपस्थित है। तो इस प्रकार के समीकरण को हम क्या कहेंगे, ये है AVKAL SAMIKARAN. क्या है ये? AVKAL SAMIKARAN. और ये AVKAL SAMIKARAN किस चीज से बना है बेटा? तो ये AVKAL SAMIKARAN बना है इस फलन से जो हमने शुरू में लिया था, y का मान two x square plus three x y, ये इससे बना है।
Two x square plus three x y से। तो ये जो आपका सामान्य समीकरण है जिससे आपने AVKAL SAMIKARAN बनाया है, इस सामान्य समीकरण को हम क्या कहते हैं? इस सामान्य समीकरण को हम बोलते हैं AVKAL SAMIKARAN का हल। क्या बोलते हैं? AVKAL SAMIKARAN का हल। मतलब जो y का साफ सुथरा सीधा साधा मान है जिसको आपने AVKAL SAMIKARAN बनाया है, उस y के मान को बोलते हैं AVKAL SAMIKARAN का हल। और ये जो समीकरण बना है जिसमें अवकलज के पद मौजूद हैं, ये अगर मौजूद हैं तो ये कहलाएगा AVKAL SAMIKARAN। तो हमें इस चैप्टर में क्या करना है? हमें इस चैप्टर में दो काम करने हैं। अगर आपको हल दिया गया है तो हल का इस्तेमाल करके क्या बनाना है? AVKAL SAMIKARAN। पहला काम, हल का इस्तेमाल करके क्या बनाना है? AVKAL SAMIKARAN। दूसरा, अगर आपको AVKAL SAMIKARAN दिया गया है तो क्या निकालना है? उसका हल निकालना है, मतलब y बराबर एफ एक्स निकालना है। एक y वाला हल दिया रहेगा तो पहला काम क्या करोगे? AVKAL SAMIKARAN बनाओगे, यानी d by D x वाला कुछ बनाओगे। और दूसरा, अगर समीकरण दिया रहेगा तो क्या निकालोगे? इसमें हल निकालोगे। तो हमको ये दोनों चीज़ें पढ़नी है इस चैप्टर में। एक AVKAL SAMIKARAN को बनाना कि AVKAL SAMIKARAN कैसे बनेगा, पहला काम AVKAL SAMIKARAN को बनाना, और दूसरा काम क्या करना है? AVKAL SAMIKARAN का हल बनाना, AVKAL SAMIKARAN का हल ज्ञात करना। चलिए, का हल ज्ञात करना। चलिए, तो सबसे पहला जो टॉपिक है इस चैप्टर में वो हमारा है कोटि एवं घात। कोटि एवं घात। तो पहले एक्सरसाइज में, पहली प्रश्नावली में हम पढ़ेंगे कोटि तथा घात, कि कोटि क्या होती है और घात क्या होती है, हम इसको जानेंगे। देखिए, कोटि का मतलब समझिए। कोटि का मतलब ये है, दिए गए AVKAL SAMIKARAN में, दिए गए AVKAL SAMIKARAN में जो आपके पास सर्वोच्च अवकलज पद उपस्थित है, मतलब कितने बार अवकलन किया गया है, किसी AVKAL SAMIKARAN की कोटि उस AVKAL SAMIKARAN में सम्मिलित स्वतंत्र चर के सापेक्ष आश्रित चर के उच्चतम कोटि के अवकलज। तो ये सब छोड़िए, तो सीधे आप पकड़िए क्या, उच्चतम कोटि के अवकलज की कोटि।
अवकलज की कोटि। समझिए, मान लीजिए आपके पास कोई अवकल समीकरण है और उसमें केवल d y by d x present है, मतलब कितने बार अवकलज किया? एक बार, तो आपकी कोटि कितनी होगी? एक होगी। बट यदि दो बार प्रेजेंट है अधिकतम तो कोटि कितनी होगी? दो। अगर तीन बार प्रेजेंट है तो कोटि कितनी होगी? तीन। तो बहुत ही सरल है। आप देखिए कि ज़्यादा से ज़्यादा कितने बार अवकलन किया गया है उसको हम बोलते हैं कोटि। अब घात की बात करते हैं। घात की बात क्या है? घात का मतलब होता है अवकल समीकरण में जो उच्चतम, ये जो उच्चतम कोटि का अवकल गुणांक है, अवकल गुणांक है, उच्चतम कोटि के अवकल गुणांक के ऊपर कितनी पावर लगी हुई है, कितनी घात चढ़ी हुई है, इसी को आप घात बोलते हैं। इसी को आप क्या बोलते हैं? घात बोलते हैं। आइए मैं आपको एक उदाहरण से समझाता हूं। आपके सामने कुछ, मैं आपके सामने AVKAL SAMIKARAN देता हूं और आपको कोटि और घात बताता हूं। पहला AVKAL SAMIKARAN d y by d x बराबर ई की पावर एक्स। चलिए बताइए कोटि कितनी है यहाँ पे? एक, क्योंकि एक बार अवकलज है। घात भी कितनी है यहाँ पे? एक, क्योंकि d y by d x की कोई पावर नहीं है, मतलब पावर एक है। दूसरा ले लें समीकरण आपके पास में। दूसरा समीकरण है d two y by d x two plus d y by d x equal plus y equal to zero. ये आपके पास में एक अवकल समीकरण दिया गया है। बताइए कोटि, बोलिए बच्चों कोटि क्या होगी? दो, क्योंकि अधिकतम कितने बार प्रेजेंट है बेटा अवकलज? दो बार। घात, थोड़ा सा मैं क्वेश्चन को ट्विस्ट करता हूं, मैं इसकी घात को चार कर देता हूं। अब बताइए घात कितनी होगी? छह। अरे गलत बोल रहे हैं, देखिए मैंने क्या बताया था, मैंने क्या कहा था, कोटि, अधिकतम कोटि के पद के ऊपर जो पावर होती है वो घात कहलाती है। तो यहाँ कोई घात नहीं चढ़ी, मतलब एक कहलाएगी। क्या कहलाएगी? एक। हाँ, मतलब घात अगर मंजिल है तो उसका रास्ता क्या है? कोटि। तो कोटि के रास्ते पर चल करके आपको घात पे पहुंचना है। ठीक है भैया, चलिए एक और समीकरण लेते हैं हम लोग। एक और समीकरण लिखता हूं मैं, तीसरा समीकरण आपके सामने। आपको बताना है इस AVKAL SAMIKARAN की कोटि और घात क्या है। D cube y by d x cube plus x square Into d square y by d x square whole to the power three equal to zero. ये आपके सामने बच्चों एक AVKAL SAMIKARAN दिया गया, आपको बताना इसकी कोटि क्या है और घात क्या है। चलिए बताइए, कोटि कितनी है? बिल्कुल सही, कोटि तीन है। घात कितनी है? बिल्कुल गलत, एक है घात, क्योंकि कोटि तीन के पद के ऊपर जो पावर चढ़ी है वो क्या है? एक है। क्या है? एक। भाई कोटि तीन मतलब सबसे ज्यादा बार अवकलज कितने बार हुआ है? तीन बार। और घात उसके ऊपर की पावर जो है वो कहलाती है घात। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। D cube y by d x cube plus two d two y double derivative द्वितीय अवकलज d two y by d x square minus d y by d x plus y बराबर जीरो। बताइए कितने कोटि का है ये? तीन, तृतीय कोटि का है। कितने घात का है? एक घात का है, बिल्कुल सही, तृतीय कोटि का है। सबसे ज्यादा बार तीन बार अवकलज यहाँ बैठा हुआ है और इसकी जो पावर नहीं दिख रही है वो एक्चुअली कितनी है? एक है। ठीक है, तो ये आपके पास में हो गया है। क्या कहलाएगा ये आपके पास में? ये आपके पास में कहलाएगा कोटि एवं घात। अच्छा, एक चीज और बता दूँ मैं आपको कि कुछ ऐसे समीकरण होते हैं जिसमें को, कोटि तो ठीक है, जिसमें घात को परिभाषित नहीं किया जा सकता है। अब मैं आपको AVKAL SAMIKARAN बताऊँगा जिसमें आप घात को परिभाषित नहीं कर सकते हो। देखो बच्चों, ये जो d by D x है ये क्या है? ये अवकलज पद है, अवकलज पद है, ठीक है ना बेटा। ये किसी के फलन के रूप में नहीं हो सकता, ये किसी के फलन रूप में नहीं हो सकता, ये संभव नहीं है। कैसे? आपको जैसे क्वेश्चन दे दिया ये d y by d x plus sine d y by d x equal to zero, आपसे बोला जाए कि बताइए कि यहाँ पर इसकी कोटि क्या है और घात क्या है। तो कोटि यहाँ पर कितनी है? एक। कोटि क्या है? एक। अब घात के लिए याद रखिए, घात के लिए जितना भी डी बाई डी एक्स है वो मुक्त होना चाहिए, वो किसी के अंदर नहीं आना चाहिए। तो यहाँ पर ये साइन के कोण में बैठा है डी बाई डी एक्स, तो इसलिए इसकी घात परिभाषित नहीं होगी। समझ में आया? इसकी घात परिभाषित नहीं होगी। तो बच्चों ये हो गई हमारी कोटि और घात की पहली एक्सरसाइज पूरी। ठीक है, पहली एक्सरसाइज पूरी हो गई। चलिए आइए देखते हैं यहाँ पे आ, आपके पास में पहला सवाल, आपकी प्रश्नावली नौ दशमलव एक का पहला सवाल। ये देखिए पहला सवाल नौ दशमलव एक का।
समीकरण d four y by d x four plus sine y triple dash बराबर ज़ीरो की कोटि और घात ज्ञात कीजिए। तो आपके पास जो समीकरण है वो क्या है, देखिए यहाँ पे समीकरण दिया है d four y by d x four, ये तो होगा ही, d four y plus sine y एक दो तीन ट्रिपल डैश बराबर ज़ीरो। अब देखिए वाई ट्रिपल डैश का मतलब क्या है, d four y by d x four plus sine y triple dash का मतलब d cube y by d x cube, मतलब तृतीय कोटि बराबर कितना, ज़ीरो। अब बताइए यहाँ पे आप कि क्या यहाँ पर साइन के अंदर अवकलज पद बैठा है कि नहीं बैठा? बिल्कुल बैठा, और मैंने मना किया है कि अवकलज पद कभी भी साइन के, घात के, किसी के फलन के रूप में होना नहीं चाहिए, लॉग के अंदर नहीं बैठा होना चाहिए, ई की पावर में नहीं होना चाहिए, है ना, क्योंकि ये किसकी जगह है, ये चर की जगह है, और जहाँ चर होना चाहिए वहाँ चर ही होगा। तो यहाँ पे देखिए अगर आप बात करेंगे कोटि की तो ये चतुर्थ घात है, चा, चार बार है, चार बार अवकलज, चतुर्थ अवकलज है, घात नहीं बोलूंगा, चतुर्थ अवकलज, तो इसकी कोटि होगी फोर। भले ही इसकी पावर वन लगी हुई है, मगर इसके चलते हम क्या कहेंगे, इसकी घात जो है वो परिभाषित नहीं, तो इसकी घात परिभाषित नहीं होगी। ओके, इसकी घात जो होगी वो परिभाषित नहीं होगी, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर इसकी कोटि तो पता है हमको। ये देखिए यहाँ पर इस AVKAL SAMIKARAN में उपस्थित उच्चतम कोटि का अवकलज d four y by d x four है, इसलिए इसकी कोटि चार है। परंतु इस समीकरण का बायां पक्ष अवकलजों में बहुपद नहीं है, इसलिए इसकी घात परिभाषित नहीं है। अवकलज में बहुपद होने का मतलब d y by d x खुला खुला होना चाहिए, किसी के अंदर नहीं होना चाहिए। यही क्वेश्चन अगर d cube y by d x square होता, होल पावर टू होता, और यहाँ पे d four y by d x four equal to zero, तो आप क्या कहते, यहाँ पर कोटि बोलते चार और घात क्या कहते एक। कितने घात का, एक घात का, क्योंकि इसकी पावर कितनी लगी है, एक लगी है, ठीक है ना। तो ये हो गया आपका पहला प्रश्नावली इस बेस पर, इस कंसेप्ट पर चलेगी, जिसमें आपको कोटि और घात ज्ञात करना है। चलिए करते हैं इसके सवाल।